नमस्कार दोस्तों, आज आप लोगों के बीच मैं एक बहुत बड़ी खबर लेकर आया हूँ कि NOC का मुद्दा। NOC मुद्दा क्या होता है, सबसे पहले हम जानेंगे कि NOC होता क्या है। NOC का मुद्दा अब हाई कोर्ट में चला गया है, मामला बहुत गंभीर हो गया है। ये NOC क्या होता है? NOC means non objection certificate, अनापत्ति प्रमाण पत्र। जब कोई कर्मचारी किसी विभाग में कार्य करता है तो उस विभाग से उसे एक अनापत्ति प्रमाण पत्र लेना पड़ता है, NOC लेना पड़ता है। किस लिए लेना पड़ता है? जब अगर वह किसी नई वैकेंसी में अप्लाई करता है तो। वैसे भी अगर आवेदन के समय ऐसी कोई स्थिति नहीं है तब भी उसको लेना पड़ता है, यह नियम है। अब NOC देता कौन है? जैसे अगर कोई बेसिक में कार्यरत है शिक्षक तो उसे अनापत्ति प्रमाण पत्र NOC जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी देते हैं, अर्थात बीएसए देते हैं। अगर कोई माध्यमिक में है तो उसको NOC जो रहते हैं, NOC जो रहता है उसे डीवाईएस देते हैं, जिला विद्यालय निरीक्षक देते हैं। अगर किसी भी फॉर्म में ऐसा ऑप्शन नहीं है तब भी उसे NOC लेना पड़ता है। लेकिन 2021 tgt pgt आवेदन में आप देखेंगे तो जो उसमें क्लास तेरह आठ है उसमें आप पाएंगे कि उसमें अनापत्ति प्रमाण पत्र देना ज़रूरी है, जो भी चयनित है अगर वे आवेदन कर रहे हैं तो। अब यहाँ पर यह आता है कि जो चयनित हैं तो उनके लिए अनापत्ति प्रमाण पत्र ज़रूरी है कि नहीं है। अगर कोई व्यक्ति सेम ग्रेड पे पर सेम वेतनमान और समान पद पर आवेदन करता है तो उसके लिए तो कंपलसरी होता है। अगर उस पर नहीं कर रहा है तब भी विभाग से NOC लेना बहुत ज़रूरी होता है। अब इसमें देखो जो 2011 tgt, tgt pgt 2013 और 2016 इनका रिजल्ट आप देखेंगे तो नाम और पिता का नाम बहुत से लोगों का सेम मिलेगा। अब उन लोगों ने भी अप्लाई किया हुआ है 2021 में tgt pgt में। इसके साथ साथ सबसे ज़्यादा आवेदन है जो झारखंड tgt pgt में चयनित है 2016 बैच के, सबसे ज़्यादा आवेदन उनके हैं और वे भी इसमें आवेदन किए हैं। तो इसका पता लगाने के लिए आरटीआई दाखिल कर दी गई है, हर ज़िले में आरटीआई डाल दी गई है। बहुत जल्द वह संख्या मिल जाएगी कौन-कौन से लोग जो वहाँ पर चयनित है और यहाँ पर आवेदन किए हुए हैं, और उसको भी हाई कोर्ट में लगा दिया जाएगा। और हाई कोर्ट में केस पहुँच चुका है तो उस स्थिति में हाई कोर्ट के आदेश से जो चयनित रहेंगे पुनः अगर यहाँ पर परीक्षा पास किए हैं 2021 वाला, तो उनका आवेदन अभ्यर्थन कोर्ट के आदेश से निरस्त हो जाएगा और जब उनका अभ्यर्थन निरस्त हो जाएगा तो स्वाभाविक बात है कि मेरिट कम आ जाएगी। अब आते हैं कि NOC कब की होनी चाहिए। अब कोई बाद में बना ले, ऐसा नहीं होता। अगर हम आवेदन कर रहे हैं तो आवेदन के डेट से पहले की हमारी NOC होनी चाहिए और यही बहुत बड़ा मुद्दा है। सब लोग बाद में बनवाना चाह रहे हैं, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है। जब हम आवेदन करते हैं उसके पहले की ही हमें NOC होती है, वही मान्य भी है, नियमानुसार वही मान्य है। और जैसे ही हाई कोर्ट का आदेश आ जाएगा वैसे ही ये चयनित 2021 की tgt pgt परीक्षा से बाहर हो जाएंगे, जिसका फल, जिसके बाद जो tgt pgt का कट ऑफ होगा अपने आप बहुत कम हो जाएगा। यह बहुत बड़ी खबर है।